जी।
लेकिन मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि बहुत जादू की तरह काम किया हमारे ऊपर तो कि आँख जो डॉक्टर ने भी कहा था जी टाइम लगेगा, एक आध महीना लगेगा, लेकिन वो जो थी दो घंटे में क्या चार पाँच घंटे में स्वेलिंग भी गायब हो गई थी।
जी। जी। जी।
तो ये बहुत इफ़ेक्टिव है और जो दर्द होता था सिर में और हरपीज के कारण कान में, वो भी काफ़ी ठीक हो गया था।
जी। सर अपना नाम बताइए और आप डॉक्टर योगी जी से कैसे मिले?
जी, मेरा नाम वीरेंद्र सिंह है और डॉक्टर नीरज टंडन जी हैं जो पंचशील बालक इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल हैं। उन्होंने मुझे रेफरेंस दिया था, उन्होंने मुलाकात कराई थी मेरी।
जी।
और उसके बाद मुझे हरपीज हो गया था इतने आधे सिर में, राइट साइड में, और बहुत भयंकर वाला हुआ था जिसमें आँख हमारी पूरी ये बिल्कुल बंद हो गई थी, एक आँख।
जी। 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 जी।
तो जब एक आँख बंद हो गई थी तो टंडन साहब घर पर लेकर के आए योगी जी को और वहाँ इन्होंने हीलिंग की और हीलिंग करते करते मतलब आँख खुल गई थी और शाम होते होते पूरी स्वेलिंग जो हो रही थी वो बिल्कुल ठीक हो गई थी शाम होते होते।
जी।
तो ये बहुत इफ़ेक्टिव मतलब जादू की तरह से काम किया कि भाई जो बहुत दिनों से बिल्कुल आँख बंद हो रही थी, ये पूरी की पूरी स्वेलिंग हो रही थी, इतनी बड़ी हो गई थी फूल के इधर से इधर से बंद, और वो दो घंटे में तो मतलब खुल गई और शाम तक वो मतलब दोपहर को हीलिंग की थी इन्होंने और शाम होते होते स्वेलिंग भी गायब हो गई थी और आँख भी खुल गई थी पूरी।
जी। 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 कितने समय करी थी इन्होंने हीलिंग?
की होगी मेरे ख्याल से दस पंद्रह मिनट।
10-15 मिनट। उसके बाद आपने दूसरी हीलिंग नहीं ली?
हाँ, दूसरी हीलिंग भी फिर बाद में ली, डिस्टेंस हीलिंग भी की दो तीन बार, तो आँख में जैसे वो दिक्कत हो जाती थी तो वो काफ़ी।
जी। जी।
लेकिन मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है कि बहुत जादू की तरह काम किया हमारे ऊपर तो कि आँख जो डॉक्टर ने भी कहा था जी टाइम लगेगा, एक आध महीना लगेगा, लेकिन वो जो थी दो घंटे में क्या चार पाँच घंटे में स्वेलिंग भी गायब हो गई थी।
जी। जी। जी।
तो ये बहुत इफ़ेक्टिव है और जो दर्द होता था सिर में और हरपीज के कारण कान में, वो भी काफ़ी ठीक हो गया था।
जी। सर ने बताया हर्पीज का जो आपने इलाज किया था 15 मिनट के अंदर सर की आंख अंदर चली गई थी, यानी कि कोई भी स्वेलिंग हो, कोई भी इस तरीके का चर्म रोग तक भी ठीक कर सकते हैं सर हम लोग?
हाँ जी, यदि पेशेंट की रिसेप्टिविटी अच्छी है तो रिज़ल्ट आधे घंटे में आ जाता है।
जी। आधे घंटे में आ जाता है सर, मतलब स्वेलिंग हो ब...
स्वेलिंग हो, सूजन हो, दर्द हो, कितना भी भयंकर दर्द हो।
जी। तो बताया जाता है सर आप लोग बर्न का भी इलाज करते हैं, जलने वगैरह का भी?
हाँ, बर्न का भी होता है।
जी।
बर्न में दस पंद्रह दिन में नई स्किन आ जाती है और बर्न का कोई निशान भी नहीं रहता है।
जी। जी। कितनी बीमारियों का उपचार हो जाता है? मैं चाहूँगा कुछ बीमारियों के नाम आप बताएं।
हाँ, जैसे पैरालिसिस है, पार्किंसन है, अस्थमा है, migraine, sciatica, arthritis, kidney stone, liver, hepatitis, cyst, ten tumour, cancer, ब्रेन स्ट्रोक, लगभग फिजिकल जितनी है सबका, और इमोशनल बीमारियों का भी अच्छा इलाज होता है।
जी। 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 जी।
डिप्रेशन है जैसे, ट्रॉमा है, सुसाइडल टेंडेंसी है,
जी। जी। जी।
फेलियर का बहुत ज़्यादा दुख है, ग्रीफ है, तो इन सब का इलाज इसमें संभव है।
जी। जी। आ, सर क्या कहना चाहेंगे, ये सब इलाज बिना छुए बिना दवा दिए होते हैं?
हाँ, बिना छुए बिना दवाई होता है। एनर्जी ट्रांसफ़र है, ऊर्जा ट्रांसफ़र स्थानांतरण करने में किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी। जी।
ये पेशेंट और हीलर के बीच में आदर्श संबंध बनता है और एनर्जी ट्रांसफ़र होती है।
जी। जी।